हेलो बच्चों, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है male reproductive system. Male reproductive system हमारा मेनली चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहला पार्ट है हमारे पेयर ऑफ टेस्टिस। टेस्टिस के मेन दो फंक्शन होते हैं, पहला होता है प्रोडक्शन ऑफ स्पर्म और दूसरा होता है प्रोडक्शन ऑफ टेस्टोस्टेरोन। इसके बाद हम बात करें तो जो हमारा सेकंड पार्ट है वो है हमारा वास डेफरेंस, जिसे हम स्पर्म डक्ट भी कहते हैं। स्पर्म डक्ट का मेन काम होता है स्पर्म को टेस्टिस से लेकर यूरेथ्रा तक डिलीवर करना। इसके बाद जो हमारे तीसरे पार्ट आते हैं वो आते हैं हमारे glands, seminal vesicle and prostate. इनका मेन काम होता है स्पर्म के अंदर कुछ फ्लूइड सिक्रेट करना जिससे वो मोटाइल हो जाए, यानी वो इजीली ट्रांसपोर्ट हो सके। और जो हमारा चौथा पार्ट है वो है हमारा एक कॉपुलेटरी ऑर्गन जिसे हम पेनिस कहते हैं, जिसके अंदर हमारा यूरेथ्रा का जो पाइप है वो कंसिस्ट होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे टेस्टिस की। तो बच्चों अगर हम टेस्टिस की बात करें तो टेस्टिस का जो मेन फंक्शन है वो है स्पर्म को प्रोड्यूस करना। लेकिन स्पर्म को प्रोड्यूस करने के लिए टेस्टिस का जो टेम्परेचर है वो हमारी बॉडी के टेम्परेचर से कम होना चाहिए। इसके लिए जो टेस्टिस है वो हमारी बॉडी के बाहर यानी एब्डोमेन कैविटी के बाहर प्रेजेंट होते हैं और जिस जगह पर वो प्रेजेंट होते हैं उस स्किन को हम स्क्रोटम कहते हैं। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि टेस्टिस जिस स्किन के अंदर प्रेजेंट होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, स्क्रोटम कहते हैं। और यहाँ पर जो टेस्टिस है ये स्पर्म के साथ साथ एक हार्मोन को भी सिक्रेट करते हैं जिसे हम कहते हैं टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन का मेन काम होता है प्यूबर्टी के टाइम पे हमारी बॉडी में जितने भी चेंजेस आ रहे हैं उन सारे चेंजेस को कंट्रोल करना टेस्टोस्टेरोन का काम होता है। जो हमारा सेकंड पार्ट है वो है वास डेफरेंट। वास डेफरेंट का फंक्शन जैसे मैंने आपको बताया कि स्पर्म को हमारे टेस्टिस से लेकर यूरेथ्रा तक लेके जाना होता है और यहाँ पर इसको डिलीवर करने का जो काम है ये वास डेफरेंट करती है और ये आगे जाकर यूरिनरी ब्लैडर में से जो यूरिन की पाइप आ रही है उससे जाकर यूनाइट हो जाती है, उससे जाके मिल जाती है। थर्ड पार्ट है हमारे seminal vesicle and prostate gland. इन दोनों का मेन काम होता है कुछ ऐसा फ्लूइड सिक्रेट करना जो स्पर्म को मोटाइल बनाते हैं। यानी जब स्पर्म हमारा पहले रिप्रोड्यूस होता है तो वो इतना मोटाइल नहीं होता, लेकिन जब ये फ्लूइड उसके साथ मिलता है तो वो मोटाइल बन जाता है, यानी वो इजीली फ्लो कर सकता है। और ये फ्लूइड ही स्पर्म को कुछ required amount of protein provide करता है जिससे वो आगे टाइम तक, ज़्यादा टाइम तक जिंदा रह सके। नेक्स्ट पार्ट है हमारा यूरेथ्रा। यूरेथ्रा जो है वो हमारे स्पर्म और यूरिन दोनों के लिए कॉमन पैसेज है, इसके थ्रू हमारा स्पर्म और यूरिन हमारी बॉडी के बाहर निकलते हैं। male reproductive system में हम जिस चीज़ को ट्रांसफर कर रहे हैं वो है हमारा स्पर्म। तो स्पर्म को समझना भी जरूरी है। तो स्पर्म जो होते हैं वो मोटाइल होते हैं, ये हमको पता है। और स्पर्म के पास हमारा सारा जेनेटिक डेटा होता है, यानी हमारा जो डीएनए है उसको कंसिस्ट करने का काम स्पर्म के पास होता है। और स्पर्म जो है इसकी एक लॉन्ग टेल होती है और इस टेल का मेन काम होता है स्पर्म को फर्दर आगे फॉरवर्ड मूव करने में हेल्प करना। तो यहाँ पर हमारा ये जो male reproductive system है पूरी तरह से खत्म हो रहा है। अगर इसके रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, दूसरों को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।